पार्ट वन के छात्र ध्यान दीजिए, अगर आप लोग किसी कारण से पार्ट वन में आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया था दोस्तों, आपका सेशन 2020 से 23 है, तो दोस्तों फिर से एक बार आप सभी छात्रों को रजिस्ट्रेशन करने के लिए लिंक एक्टिवेट किया गया है। अगर आप लोग चाहे तो ऑनलाइन कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप लोग LNMU के ऑफिशियल Website पे जा सकते हैं। गूगल पे सर्च कीजिए LNMU और ऑफिशियल Website पे आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे सारा डिटेल में नोटिस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले दोस्तों आप लोग नीचे आइएगा तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यूजी पार्ट वन वाले स्टूडेंट का नीचे आइए और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन का लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि examination form UG part one coming soon यानी री ओपन कमिंग सून बता रहा है। कुछ ही देर में इसे भी अपडेट कर दिया जाएगा कुछ दिनों में। इसके बाद चाहे तो आप लोग पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे दो लिंक दिया गया है पासवर्ड फॉरगेट करने का, जहाँ पे दोस्तों फर्स्ट और सेकंड है। यहाँ पे देख सकते हैं get access login and password examination form UG part one, इस पे भी क्लिक करके और आप लोग अपना कोर्स सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद दोस्तों आपका एप्लीकेशन नंबर जो आप लोग अब ऑनलाइन करते समय एडमिशन लिए होंगे उस समय आपको एक मिला होगा, उसमें से एप्लीकेशन नंबर दीजिए और सर्च कीजिए, आपका यूजर आईडी और पासवर्ड सर्च होके आ जाएगा। सेम प्रोसेस है, यहाँ से भी आप लोग पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली उस पर क्लिक कीजिए, अपना नाम दीजिए और इसके बाद मोबाइल नंबर दीजिए और सर्च कर लीजिए। तो दोस्तों इन दो तरीकों से आप लोग अपना पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। और दोस्तों आप लोग ऑनलाइन कैसे अप्लाई करेंगे तो चलिए आपको थोड़ा जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आप लोग को ललित नारायण mithila university का ऑफिशियल Website पे जाइए, जिस प्रकार से हमने आपको बताया लॉगिन कीजिए। और इसके बाद दोस्तों आप लोग को लॉगिन करने के बाद आपका अपना एक फ़ोटो, पासपोर्ट साइज, इसके बाद सिग्नेचर अपलोड करना है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप खुल के आएगा, जहाँ पे दोस्तों अगर आपको किसी प्रकार की गलतियाँ हैं तो उसे सुधार करें। इसके बाद पेमेंट वाले ऑप्शन पे जाए और अपना पेमेंट कर दीजिए। फाइनली दोस्तों आप लोग का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इससे पिछले ईयर जो रजिस्ट्रेशन हो रहा था आप लोग का, उस पर एक वीडियो बना रखे हैं, तो आप लोग को वो वीडियो आई बटन में मिल जाएगा, तो वो वीडियो देख के और आप लोग ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर किन्हीं स्टूडेंट को करवाना है तो व्हाट्सअप नंबर दिया गया है।